बीते दिनों अचानक से सभी सोशल मीडिया साइट्स कुछ वक्त के लिए डाउन हो गई थी। ऐसे में सभी की सांसें कुछ पल के लिए अटक गई थी। दिमाग में एक सवाल था, कहीं अकाउंट हैक तो नहीं हुआ। हालांकि ऐसा हुआ तो कुछ नहीं था, लेकिन ये अब आम बात हो चली है। देश तरक्की पर है, लेकिन कई बार तरक्की के नाम पर फ्रॉड और टेक्नोलॉजी का दुरुपयोग भी किया जाता है। ऐसा ही कुछ अब मध्य प्रदेश के ग्वालियर से सांसद विवेक नारायण शेजवलकर का एक्स अकाउंट बुधवार को हैक कर लिया गया। जी हां, हैकर्स ने अरबी भाषा में बीजेपी सांसद के एक्स हैंडल से तमाम पोस्ट भी डाल दिए। फिलहाल अकाउंट को दुरुस्त करने के प्रयास किए जा रहे हैं। साइबर विशेषज्ञ सांसद के अकाउंट को हैकर से वापस रिकवर करने की कोशिश में जुटे हैं। इसके साथ ये पता लगाया जा रहा है कि इसे कहां से हैक किया गया है। हैरानी की बात यह है कि एक्स अकाउंट हैक होने के बाद ग्वालियर सांसद विवेक नारायण शेजवलकर के पुराने पोस्ट दिखाई नहीं दे रहे, सिर्फ हैकर्स के ही शेयर किए गए वीडियो और फोटोज नजर आ रहे हैं। हैकर ने सांसद के अकाउंट को हैक करने के बाद अश्लील कंटेंट शेयर कर डाला। इसमें स्पा और बॉडी मसाज के कंटेंट डाल दिए गए। माना जा रहा है कि सऊदी अरब के किसी हैकर ने सांसद का official X handle account hack किया है। सांसद अब अपने अकाउंट को वापस रिकवर करने के लिए विशेषज्ञों की मदद ले रहे हैं। साथ ही पुलिस से भी मामले की शिकायत की जा रही है। ग्वालियर एस पी धर्मवीर सिंह यादव का कहना है कि सोशल मीडिया से मामले के बारे में पता चला। सांसद जी के एक्स अकाउंट हैक की जानकारी साइबर टीम चेक कर रही है। फॉर्मल कंप्लेंट नहीं मिली है। जांच के बाद लीगल कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र का भी एक्स अकाउंट हैक हो चुका है। हैकर्स ने अरबी भाषा में कलराज मिश्र के ट्विटर हैंडल से पोस्ट भी डाले थे। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह और हरियाणा के मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ट्विटर अकाउंट भी हैक हो चुका है।